हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फर्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फर्स्ट पोजिशनिंग। आज अपना टॉपिक है चेस्ट रेडियोग्राफी, यानी अपने चेस्ट की रेडियोग्राफी स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अपने उसमें सबसे पहले पढ़ेंगे चेस्ट में कौन-कौन सी बोन्स होती है, चेस्ट की क्या एनाटॉमी होती है, चेस्ट में कौन-कौन से व्यू होते हैं, किस चीज़ को देखने के लिए व्यू किए जाते हैं, वो सारे आज अपने इसमें पढ़ेंगे। एंड चेस्ट के जितने भी व्यू होते हैं, special view, AP, lateral, PA, उन सारों की अपने स्टडी करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं अपने चेस्ट एनाटॉमी की। चेस्ट की एनाटॉमी क्या होगी? The thoracic cage is also called the chest cavity. जो अपना थोरेसिक केज होता है उसी को अपने क्या है, चेस्ट कैविटी बोलते हैं। थोरेसिक केज कौन सा होता है? जो अपने ये रिब्स के द्वारा बना हुआ केज होता है, इसको अपने थोरेसिक केज बोला जाता है। It consist of 12 pair of ribs. ये रिब्स के 12 पेयर से मिलके बना हुआ होता है। The ribs articulate posteriorly with thoracic vertebra and anteriorly with sternum. जो अपने रिब्स होती है वो पोस्टीरियरली थोरेसिक वर्टिब्रा से जुड़ी हुई होती है और एंटीरियरली स्टर्नम से जुड़ी हुई होती है। The thoracic cage contains the heart, lungs, great vessels, the oesophagus and trachea. जो ये अपना थोरेसिक केज होता है इसके अंदर कौन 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 सी चीज़ें आती है? Heart, lungs, great vessels, oesophagus, trachea, ये सारे अपने क्या थोरेसिक केज में आती है। The ribs also protect the heart and lungs. जो अपनी रिब्स होती है वो हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करती है। The diaphragm is located inferiorly to the thoracic cavity. जो अपना डायफ्राम होता है, नीचे के जो लंग्स के नीचे के जो दो डायफ्राम्स होते हैं वो थोरेसिक कैविटी के एंटीरियरली पार्ट में पाए जाते हैं, इंफीरियरली पार्ट में पाए जाते हैं। The lungs are connected to the trachea. जो अपने लंग्स होते हैं वो ट्रेकिया से कनेक्ट रहते हैं। The right lungs is 3 lobes. जो अपना राइट लंग्स होता है उसमें 3 लोब्स होते हैं, अपर लोब्स, मिडल लोब्स और लोअर लोब्स।
The left lungs is two lobes, और जो अपना लेफ्ट लंग होता है उसमें दो लोब होते हैं, अपर लोब और लोअर लोब। उसमें दो लोब कैसे होते हैं? क्योंकि उस साइड में अपना क्या है, हार्ट आता है, इसलिए लेफ्ट लंग में दो लोब होंगे और राइट लंग में तीन लोब्स होते हैं। ये देखो डायग्राम में अपने को स्टर्नम बोन दिखा रखी है, इसके पीछे वर्टिब्रा बोन दिखा रखी है, वर्टिब्रल कॉलम, और ऊपर अपने एक क्लेविकल बोन निकलती है वो अपने को दिखा रखी है, और बारह रिब्स की इसमें काउंटिंग करवा रखी है। ये अपना क्या है, थोरेसिक केज होता है। इसमें अपने को थोरेसिक केज एक ह्यूमन बॉडी के अंदर दिखाया गया है, जिसमें अपने को क्लेविकल बोन, वर्टिब्रा कॉलम और ट्वेल्व पेयर रिब्स के स्टर्नम बोन, ये सारी क्लियरली सीन हो रही है, जिसमें देखो अपने को वर्टिब्रा की काउंटिंग भी करवाई गई है। और पीछे से जो स्टार्ट होती है उसको अपने क्या बोलते हैं, T one, T two, T three, T four, thoracic vertebra या फिर डोर्सल वर्टिब्रा। तो उनके भी अच्छी तरह इसने काउंटिंग इसमें डायग्राम में दिखा रखी है। यहाँ आगे अपने बात करते हैं चेस्ट प्रिपरेशन की। चेस्ट का व्यू ले रहे हैं तो उससे पहले क्या-क्या प्रिपरेशन करनी चाहिए, क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए। The chest is commonly used in the radiology department. जो अपने चेस्ट का व्यू होता है वो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में कॉमन व्यू होता है, यानी ये लगभग चेस्ट का व्यू किया जाता है।
Guidelines must be kept in mind before doing chest x-ray. कुछ गाइडलाइंस है वो अपने को चेस्ट एक्सरे करने से पहले अच्छी तरह ध्यान में रखनी चाहिए। वो गाइडलाइंस बताई गई आगे देखो। Care should be taken to ensure that no radio opaque objects और no metallic objects are left on under the cotton gown. यानी अपने को जो अपने जब भी अपने पास पेशेंट आता है चेस्ट एक्सरे करवाने के लिए तो अपनी क्या उसको कॉटन गाउन पहनाया जाता है, यानी कि गाउन पहनाया जाता है। अपने को ये श्योर कर लेना है पहले कि जो उसने गाउन पहना है उसके नीचे कोई भी रेडियो ओपेक ऑब्जेक्ट्स या फिर कोई मेटेलिक ऑब्जेक्ट्स तो पेशेंट के पहना हुआ नहीं है। अगर पेशेंट के कोई भी मेटेलिक ऑब्जेक्ट पहना हुआ है तो उसको अपने रिमूव करवा दिया जाता है। कई बार जो पेशेंट ड्रेस पहन के आता है उसके बटन वगैरह मेटल, मेटल के बने हुए होते हैं तो वो अपने क्या है एक्सरे इमेज में आ जाते हैं, इसलिए अपने उसकी शर्ट को रिमूव करवा के और उसको गाउन पहनाया जाता है। To avoid blurring caused by respiratory movement, chest X-ray must be always taken on fully inspiration. जब अपने चेस्ट एक्सरे कर रहे हैं तो अपनी जो चेस्ट है वो क्या है मूवमेंट करती है, तो उस मूवमेंट से बचने के लिए अगर वो मूवमेंट करे तो क्या अपनी फिल्म में ब्लरिंग आ जाएगी, तो उस मूवमेंट से बचने के लिए अपने जो भी चेस्ट का एक्सरे लेते हैं वो फुली इंस्पायरेशन में लेते हैं। इंस्पायरेशन मतलब श्वास को फुल अंदर ले जाके और फिर ब्रीथ को होल्ड करवा के एक्सपोजर किया जाता है ताकि उसमें कोई मूवमेंट ना हो और अपनी जो भी ब्लरिंग हो रही है उससे अपने बच सकें। To minimise और reduce magnification of heart shadow, long focus film distance F F D is used 5 to 6 feet यानी कि 157 80 centimetre for all A P view erect position. जो अपने हार्ट की शेडो है वो मैग्निफिकेशन होती है उसको रिड्यूस कम करने के लिए या मिनिमाइज बिल्कुल कम करने के लिए अपने क्या करते हैं, long focus to film distance लेते हैं। जो फोकस टू फिल्म डिस्टेंस होती है एफ एफ डी उसको लॉन्ग रखते हैं, कितना, लगभग 5 से 6 फीट यानी 150 से 180 सेंटीमीटर तक अपने फोकस टू फिल्म डिस्टेंस रखी जाती है ताकि जो हार्ट की शेडो वो अपने को क्लियरली सीन हो जाए। और ये कंडीशन रहती है अपनी जब पेशेंट का अपने एपी व्यू इरेक्ट पोजीशन में कर रहे हैं। अगर सुपाइन में करते हैं तो उसके लिए अपनी नॉर्मल जो डिस्टेंस रहती है वही होगी।
If the patient can not stand in erect position due to any reason, supine view is done in this case. F F D is kept 120 centimetre. मैंने आपको बताया था अगर पेशेंट क्या है अपने इरेक्ट व्यू में पेशेंट का व्यू ले रहे हैं एपी पोजीशन, अगर इरेक्ट में पेशेंट खड़ा नहीं हो पा रहा है तो अपने क्या करेंगे, कोई भी कंडीशन हो जिसके द्वारा पेशेंट खड़ा नहीं हो पा रहा है तब अपने पेशेंट को सुपाइन लेटा के उसका एक्सरे व्यू किया जाता है। यानी पेशेंट इरेक्ट में नहीं हो पा रहा है तो पेशेंट क्या मूवमेंट भी कर सकता है, हिल भी सकता है, तो अपनी इमेज खराब हो जाएगी, इसलिए अपने पेशेंट का सुपाइन पोजीशन में व्यू लेते हैं, यानी एपी सुपाइन व्यू लिया जाता है, जिसके अंदर अपनी फिल्म टू फोकस डिस्टेंस यानी F F D focus to film distance कितनी रखी जाएगी, 120 centimetre. The centering point for the chest is normally four fifth dorsal vertebra. जो अपने चेस्ट में नॉर्मल पॉइंट रहता है सेंटरिंग का वो कौन सा रहता है, फोर्थ फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा पे अपने सेंटरिंग की जाती है। यानी चेस्ट का अपने क्या है ज़्यादातर पीए व्यू किया जाता है, अपने पेशेंट सुपाइन में लेते हैं, यानी इरेक्ट पोजीशन में खड़ा नहीं हो पा रहा है तो जब पेशेंट का सुपाइन व्यू ले रहे हैं तो पेशेंट का एपी व्यू लेते हैं, जिसमें अपने लगभग अपनी सेंटरिंग क्या है चेस्ट के सभी व्यू में फोर्थ फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा पे रखी जाती है। To move scapula away from lung fields the elbow are flexed, back of both hand are placed on hip and elbow are pushed forward. जो अपना क्या है स्केपुला अपने थोरेसिक कैविटी में आता है तो उसको स्केपुला के फील्ड को, स्केपुला के शेडो को साइड में करने के लिए थोरेसिक कैविटी से अपने क्या करते हैं, दोनों हाथों को यानी एल्बो को फ्लेक्स करेंगे और दोनों हाथों को हिप पे रख के आगे की तरफ पुश करेंगे, जिससे क्या स्केपुला अपना थोड़ा सा बाहर की साइड निकल जाएगा और थोरेसिक कैविटी से अलग हो जाता है। The chest X-ray of children are done in supine position and erect position 4 to 5 years to reduce the chance of movement. जो अपने क्या है चिल्ड्रंस के एक्सरे किए जाते हैं वो ज़्यादातर सुपाइन पोजीशन में किए जाते हैं, क्योंकि ये बच्चा है, बच्चा हिल भी सकता है, सही पोजीशन भी नहीं लगाएगा, इसलिए अगर बच्चे को अपन ने खड़ा के रखा वहाँ पे कैसेट होल्डर के पास में, तो पेशेंट यानी बच्चा हिल जाएगा, तो अपनी मूवमेंट के कारण फिल्म ख़राब हो जाती है। इसलिए ज़्यादातर बच्चों के एक्सरे क्या है, सुपाइन पोजीशन में किए जाते हैं। अगर बच्चा चार से पाँच साल का है, तो अगर इरेक्ट पोजीशन में सही खड़ा हो पा रहा है, तो उस कंडीशन में बच्चे का एक्सरे इरेक्ट पोजीशन में किया जाता है। नेक्स्ट आता है अपना the view of chest x-ray. अभी अब चेस्ट एक्सरे के कौन कौन से व्यू होते हैं उनके बारे में अपने पढ़ेंगे। इससे पहले यानी अपन ने चेस्ट की सारी प्रिपरेशन पढ़ ली कि अपने को चेस्ट के व्यू करते टाइम किस किस बातों का ध्यान में रखना चाहिए, और चेस्ट की पूरी एनाटॉमी पढ़ ली कि इसमें ये बोन होती है, ये थोरेसिक केज होता है, हार्ट, एओर्टा, क्लेविकल, स्टर्नम वगैरह होते हैं। अब अपने चेस्ट के व्यू की बात करते हैं तो चेस्ट के व्यू आते हैं सबसे पहले AP view, anterior posterior view, PA view, posterior anterior view, lateral view, oblique view. जो अपने क्या है सभी व्यूज यानी सभी बॉडी पार्ट में लगभग नॉर्मली किए जाते हैं, एपी, पीए, लेटरल और ऑब्लिक। और चेस्ट के तीन स्पेशल व्यू है, लेटरल डिक्यूबाइटस, अपाइकोग्राम और लॉर्डोटिक व्यू। ये तीन व्यू चेस्ट के स्पेशल व्यू में आते हैं। तो सबसे पहले अपने स्टार्ट करते हैं चेस्ट के व्यूज़, तो उसमें बात करते हैं चेस्ट के एपी व्यू की। सबसे पहले चेस्ट के एपी व्यू की बात करें तो चेस्ट का जो एपी व्यू है वो ट्रॉमा केसेस में किया जाता है। ज़्यादातर अपने क्या है ट्रॉमा केस में ही चेस्ट का एपी व्यू किया जाता है। अगर अपने को नॉर्मल पेशेंट का चेस्ट का व्यू करना है तो अपने पीए व्यू लेते हैं। सबसे पहले अपने इसके इंडिकेशन की बात करें तो इसका इंडिकेशन रहेगा to investigation heart and thorax pathologies. Heart और थोरेक्स की पैथोलॉजीज को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अपने चेस्ट का एपी व्यू किया जाता है। कैसेट साइज, कैसेट साइज की बात करें तो कैसेट साइज अपना रहता है चौदह इंटू सत्रह या बारह इंटू पंद्रह में चेस्ट का एक्सरे किया जाता है। नेक्स्ट आता है अपना पोजीशन ऑफ पेशेंट। पेशेंट की पोजीशन क्या रहेगी? Patient stand erect facing to the tube with his back is contact with the cassette.
जो पेशेंट का फेस है वो, यानी सबसे पहले पेशेंट इरेक्ट पोजीशन में खड़ा हो गया और उसके बाद पेशेंट का फेस है वो ट्यूब की तरफ रहेगा और पेशेंट की जो बैक है वो कैसेट के टच में रहती है। यह था अगर अपने पेशेंट का व्यू इरेक्ट पोजीशन में ले रहे हैं। In the in a patient where is it not possible to get the patient into erect position due to illness, X-ray has get to be done in supine AP position. अगर पेशेंट क्या है इरेक्ट पोजीशन में खड़ा नहीं हो पा रहा है, यानी पेशेंट अपनी पोजीशन सही तरह से नहीं ले पा रहा है, इरेक्ट पोजीशन में खड़ा नहीं हो पा रहा है, बाय चांस उसके इल है, बहुत ज़्यादा बुखार है, तो उस कंडीशन में पेशेंट खड़ा नहीं हो पाएगा, तो अपने क्या करते हैं, पेशेंट का सुपाइन एपी व्यू लिया जाता है। यानी पेशेंट का एक्सरे अपने को करना है, पेशेंट खड़ा नहीं हो पा रहा है, तो पेशेंट का जो एक्सरे वो सुपाइन पोजीशन में किया जाता है, यानी supine AP view. Patient should hold breath inspiration during exposure. Patient को अपने इंस्पायरेशन करवाएंगे, यानी अंदर श्वास लेगा पेशेंट, उसके बाद पेशेंट को होल्ड ब्रीथ करने के लिए बोलेंगे, यानी पेशेंट को अपने बोलेंगे कि श्वास रोको। जब पेशेंट श्वास रोक लेगा उसके बाद अपने एक्सपोजर करते हैं। ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि अपनी चेस्ट क्या है, मूवमेंट करती है, श्वास लेते हैं तब, तो अपनी जो फिल्म है वो ब्लर आएगी, इसलिए अपने पेशेंट को इंस्पायरेशन करवा के और श्वास रुकवा के उसके बाद एक्सपोजर किया जाता है। तो इंस्पायरेशन में व्यू क्यों लिया जाता है? ताकि जो गैस है वो अपने को लंग फील्ड के अंदर दिखाई दे, उससे अपने को क्या है लंग्स फील्ड पूरा अच्छी तरह क्लियरली दिखाई दे जाता है कि इस इस कंडीशन में अपना लंग्स है। और अगर अपने जैसे इरेक्ट में व्यू ले रहे हैं तो इरेक्ट में मैंने आपको बताया था दोनों हाथों को हिप पे रखेंगे और आगे की तरफ पुश करके पेशेंट का व्यू लिया जाता है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी, यानी अपने पेशेंट की पोजीशन लगा ली, पेशेंट को सारा चेक कर लिया कि इस प्रकार से अपने को व्यू लेना है। अब अपने लगाते हैं कैसेट की पोजीशन। तो कैसेट की पोजीशन किस प्रकार रहेगी? The upper border of cassette should be 2 inch above to the level of the shoulder. जो अपनी कैसेट की अपर बॉर्डर होती है उसको अपने शोल्डर के लेवल से 2 इंच ऊपर तक रखते हैं, ताकि अपना क्या है उसमें शोल्डर भी इंक्लूड हो जाता है फिल्म में, और नीचे तक जहाँ तक अपनी कैसेट आती है डायफ्राम से नीचे तक वहाँ तक का व्यू क्लियरली आ जाएगा। इसलिए अपने कैसेट की पोजीशन रखते हैं शोल्डर से 2 इंच ऊपर।
सेंटरिंग की बात करें तो सेंटरिंग मैंने आपको बताया था कहाँ की जाती है, फोर्थ फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा। अब अपने क्या है, वर्टिब्रा पीछे की साइड कैसेट के टच में है एपी व्यू में, तो अपने क्या करेंगे, फोर्थ फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा के लेवल में जो अपने आगे का पार्ट आ रहा है वहीं अपने सेंटरिंग की जाएगी। तो देखो कहाँ करेंगे, central ray 1 inch below the super sternal notch at right angle to the filum. जो अपनी स्टर्नम होती है इसके ऊपर के पार्ट को अपने क्या बोलते हैं, सुपर स्टर्नल नोच, और नीचे के पार्ट को क्या बोलते हैं, जिगफॉइड प्रोसेस। और बीच का जो पार्ट है ये बॉडी पार्ट हो गया स्टर्नम का। तो जो स्टर्नम का सुपर स्टर्नल नोच होती है, बिल्कुल ऊपर वाली नोच होती है, उससे 1 इंच बिलो यानी 1 इंच नीचे अपने सेंटरिंग करते हैं। यानी अपने हाथ लगा के फील करेंगे कि कहाँ अपने सुपर स्टर्नल नोच आ रही है, उससे बिल्कुल 1 इंच नीचे अपने सेंटरिंग की जाती है। इसके बाद देखो अपने को एक डायग्राम दिखाया गया है जिसमें पेशेंट एपी व्यू में टेबल पर सुपाइन पोजीशन में लेटा हुआ है। जिसके बाद अपन ने कैसेट की पोजीशन लगा दी। कैसेट की पोजीशन कहाँ लगाई है, अपने शोल्डर जॉइंट से 2 इंच ऊपर। उसके बाद अपने सेंटरिंग कहाँ की हुई है, देखो जो अपने सुपर स्टर्नल नोच आती है उससे 1 इंच नीचे की तरफ सेंटरिंग की हुई है, और कहाँ अपना शोल्डर तक आ रहा है और नीचे डायफ्राम एंगल से नीचे तक का अपना व्यू आ रहा है, यानी इतना व्यू अपना कैसेट में आना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं अपने रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। इसका रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा, two shadow of lung fields are seen by either side of heart and aorta. अपने को जो लंग्स की फील्ड साइज होता है, लंग्स की शेडो है वो अपने को क्लियरली सीन हो रही है, और इसके साइड में अपने को हार्ट और आरोटा भी सीन हो रहे हैं। The ribs are superimposed on the lungs, और जो रिब्स है वो लंग्स को सुपरइम्पोज कर रही है। The apices part of lungs above the shadow of clavicles. जो अपना अपाइसिस पार्ट होता है, यानी अपाइसिस पार्ट कौन सा हो गया, लंग्स के ऊपर का पार्ट, यानी जो लंग्स के ऊपर की कैविटी होती है उसको अपने अपाइसिस पार्ट बोलते हैं। यानी ऊपर के अपाइसिस पार्ट में अपने को क्लेविकल की शेडो और ऊपर का पार्ट अच्छी तरह सीन हो रहा है।
The outline of scapula and diaphragm are clearly seen. अपन ने क्या किया, स्केपुला को थोड़ा बाहर निकलवाया था, एपी सुपाइन व्यू में स्केपुला बाहर नहीं जाता है, तो उसमें क्या है, स्केपुला की आउटलाइंस अपने को क्लियरली सीन होती है और डायफ्राम भी अपने को क्लियरली विजिबल हो जाते हैं। यानी अपने को इमेज में क्या क्या दिखाई दिया, हार्ट, आरोटा, लंग्स का फील्ड साइज, रिब्स लंग को सुपरइम्पोज कर रही है, स्टर्नम और वर्टिब्रा भी एक दूसरे को सुपरइम्पोज कर रही है, ये लाइन भी अपने लिख सकते हैं। उसमें अपने को डायफ्राम दिखाई दे रहा है, क्लेविकल बोन दिखाई दे रही है, लंग्स का अपाइसिस पार्ट भी क्लियरली सीन हो रहा है। ये सारी चीज़ें अपने इसमें रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में लिखी जाती है। इसके बाद देखो एक चेस्ट एक्सरे की इमेज अपने को दिखाई गई है। उसके अंदर अपन ने क्या है इंस्पायरेशन करके एक्सपोजर किया था, यानी हवा अपने अंदर थी, अपने अंदर श्वास था, तो वो क्या है देखो अपने को ब्लैक ब्लैक शेडो में दिखाई दे रहा है, जिससे अपने को लंग्स का फील्ड अच्छी तरह सीन हो रहा है। और लंग्स के ऊपर रिब्स सुपरइम्पोज अपने को दिखाई दे रही है और अपने को स्टर्नम और वर्टिब्रा भी एक दूसरे के ऊपर सुपरइम्पोज दिखाई दे रही है। इसके बाद देखो अपने को ऊपर कॉलर बोन यानी क्लेविकल बोन भी सीन हो रही है। और नीचे अपने आते हैं तो नीचे अपने को लंग्स के नीचे डायफ्राम भी क्लियरली विजिबल हो रहे हैं। और जो लेफ्ट लंग के अंदर अपने को हल्का सा वाइट पार्ट दिखाई दे रहा है, ये कौन सा पार्ट है अपना, हार्ट एंड आरोटा, यानी हार्ट की शेडो अपने को यहाँ सीन हो रही है। ये सारा अपने को क्या है एक्सरे इमेज में क्लियरली सीन हो जाता है। अब लास्ट पॉइंट अपना आता है एक्सपोजर फैक्टर, यानी अपन ने एक्सपोजर क्या रखे, फैक्टर क्या रखे, तो उसमें अपन की डिस्टेंस रहती है 120 सेंटीमीटर इन सुपाइन पोजीशन, यानी अपने जब सुपाइन पोजीशन ले रहे हैं तो उसमें अपने 120 सेंटीमीटर रखा जाता है। केवी की बात करें तो केवी अपना रहता है 16, एमएस अपना रहता है 60 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। और अगर अपने क्या है इरेक्ट पोजीशन में व्यू ले रहे हैं तो अपना 150 से 180 सेंटीमीटर डिस्टेंस रखी जाती है। ये अपना एक्सपोजर हो गया। इसमें अपन ने चेस्ट का एपी व्यू क्लियर और कंप्लीट पढ़ लिया है। आगे अपने स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.